एक्सरसाइस 2.1 क्वेस्चन नमबर 2 Find the transpose of the following matrices तो हमें transpose find out करना है सबसे पहले solution और इस part 1 को हम लेट करें करेंक लेट एक्वेस्चन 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 एक्वेस् तो अभी हम इसमें क्या करेंगे तो ट्रांसपोस के लिए हम रो को कालम में चेंज करेंगे तो ये ट्री ओर ट्रो की शकल में है तो हम ट्री ओर ट्रो को कालम की शकल में लिकेंगे और माइनस फाइफ सेवन भी रो की शकल में है हमारे पास है 457 इसमें सिर्फ एक रो है तो सलूशन इसको हम लेट करें के लेट B इकवल्स टो 457 तो टेकंग ट्रांस Julius तो बी ट्रांसिपो इकवल्स टो मेट्रिक्स 457 का ट्रांसिपोस बी ट्रांसिपोस एकवल्स टो अभी ये 457 रो की शकल में है इसको हम कालम की शकल मिलकेंगे फॉर, फाइव, सेवन यह चीज़ है यही हमारे पास आंसर है अभी पार्ट त्री पार्ट त्री हमारे पास है माइनस वन, टू, वन, त्री, जिरो, टू और एट, त्री, नाइफ सलूशन तो लेट करेंगे कि सी इक्वल्स टू यही मेट्रिक्स जो के हमारे पास माइनस वन, टू, वन, त्री, जिरो, टू, एट, त्री, नाइन तो इसको हम ने ठीप सी के बराबर लेट किया तो हमारे पास C उक्वल्स टू minus 1, 2, 1, 3, 0, 2, 8, 3, 9 तो I will be taking transpose C transpose equals to matrix जो कि हमारे पास minus 1, 2, 1, 3, 0, 2, 8, 3, 9 है का transpose तो C transpose equals to अभी minus 1, 2, or 1, row की शकल में है तो इसको हम column की शकल मिलकेंगे minus 1, 2, 1, 3, 0, 2 को भी उसी तरह है 3, 0, 2 को और 8, 9, 8, 3, 9 को भी हम column की शकल मिलकेंगे यही C का transpose है और यही हमारे पास answer है अभी part 4 हमारे पास है question number 2 के इसमें A, B, C, D, E, or F तो solution सबस्पेल इसको लेट करेंगे कि लेट D equals to matrix A, B, C, D, E, and F I'll be taking transpose यह इसे के साथ तो अभी डी ट्रांसपोर्स एक्वल्स टू A, B, C, D, E, F का ट्रांसपोर्स तो D ट्रांसपोर्स एक्वल्स टू तो अभी यह A, B, Rो की शकल में है इसको हम कालम की शकल में क्लिकिंग A, B, C, D, D, E, F यही हमारे पास आंसर है पार्ट फाइफ को सॉल्फ करेंगे तो पार्ट फाइफ हमारे पास 10, 11, or minus 3 solution इसको लेट करेंगे E के बराबर let E equals to 10, 11, minus 3 टेकिंग ट्रांसपोर्स तो E का ट्रांसपोर्स एक्वल्स टू 10, 11, minus 3 का ट्रांसपोर्स तो E का ट्रांसपोर्स एक्वल्स टू अभी यह 10, 11, or minus 3 रो की शकल में है इसको हम कालम की शकल में लिकेंगे 10, 11, minus 3 यही हमारे पास आंसर है अभी पार्ट 6 पार्ट 6 जिसमें हमारे पास 1, 3, 7, 5, 8, और 9 है तो सलूशन इसको हम लेट करेंगे सलेट, F इक्वल्स तो माट्रीक्स 1, 3, 7, 5, 8, 9 तो सलूशन घ्किकी श्केवल्स तो तो सलूशन 9 का ट्रांस्पोस तो f का ट्रांस्पोस इक्वल्स टू अभी 1 और 3 रो की शकल में है इसको हम कालम की शकल में लिकेंगे 7 और 5 को भी 7 और ये 5 और ये 8 और ये 9 और ये हमारे पास आंसर है